हेलो दोस्तों, आज की कहानी है, माँ की भी कोई मजबूरी हो सकती है। कल रात से शुरू हुई बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। दोपहर होने को आई, अभी भी रुक रुक कर बारिश हो रही थी। ठंड अपने पूरे जोर पर थी और बारिश ने तो उसे और भी ज़्यादा सरदर्द बना दिया था। मीना जी सुबह से बारिश बंद होने का इंतज़ार कर रही थी। आज उन्हें अपनी बेटी के बेटे कबीर के बर्थडे में जाना था। उनकी पसंद के गिफ्ट, चॉकलेट सब उन्होंने मंगवा कर रख लिए थे। अब बस मौसम के ठीक होने का इंतज़ार था। वीना जी को तसल्ली थी कि उनकी दोनों बेटियाँ रवीना और सबीना ज़्यादा दूर नहीं थी, इसलिए हर तीज त्यौहार, जन्मदिन या किसी के शादी ब्याह जैसे मौके पर मिलना जुलना होता रहता था। आज भी सबीना उनके साथ ही जाने वाली थी। वह दोनों बेटियों के लिए बनाए हुए तिल के लड्डू, गुड़ पाक, गाजर का हलवा डब्बों में पैक कर रही थी कि बेटे नितिन ने आकर बताया, मम्मा, शहर में जगह जगह बहुत ज़्यादा पानी भरा हुआ है, बड़ी मुश्किल से ऑफिस से घर तक पहुंचा हूँ। दीदी का नया घर तो वैसे भी बहुत दूर है, अक्सर जाम लगा रहता है, रात में वापस लौटना मुश्किल है। कल सुबह मेरा एक ज़रूरी मीटिंग भी है, आप दीदी को मना कर दो कि हम लोग नहीं आ पाएंगे। उनको सोच में पड़ा देख नितिन बोला, मम्मा, दीदी कोई बच्ची थोड़े ही है, समझ जाएगी। मौसम कितना ख़राब है, अभी कुछ ही दिनों पहले ही तो आप बुखार से उठी हैं और फिर संडे को अपने नए शोरूम के उद्घाटन पर सब लोग आ रहे हैं ना, तब यह सामान आप उन दोनों को दे देना। जब उन्होंने रवीना को अपने ना आने के बारे में बताया तो उन्हें जैसा कि उन्हें डर था, रवीना ने पूरी बात सुने बिना गुस्से में फ़ोन काट दिया। उन्हें बहुत बुरा लगा। बेटी आजकल माँ बाप की मजबूरी को नहीं समझते। वह नितिन को चाय देकर अपने कमरे में आकर लेट गई। सामने की दीवार पर बच्चों की अपने पापा के संग हंसती हुई फोटो देख वह अतीत की यादों में खो गई। शुरू से ही अपने पापा की लाडली थी, अपनी हर बात मनवाकर ही मानती थी। उससे दो साल छोटी सबीना शुरू से शांत और समझदार बच्ची थी, कभी जिद करती भी तो समझाने पर मान जाती थी। बेटे नितिन को जब भी मार्केट जाओ हर बार एक नया खिलौना चाहिए था और थोड़ी ही देर में उसके हर पुर्जे को खोलकर बैठ जाता था। उनके पति अजीत का अच्छा खासा इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स का बिजनेस था, वह उसमें बहुत बिजी रहते थे। घर और बच्चों की सारी जिम्मेदारियां वीना जी ने खुद अपने ऊपर ले रखी थी। ऊपर वाले की दया से पैसे की कोई कमी नहीं थी। हंसता खेलता खुशहाल परिवार था। सब कुछ अच्छा चल रहा था कि एक कार एक्सीडेंट में अजीत की मृत्यु के बाद सारे परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। अचानक हुए इस हादसे के बाद रवीना एकदम गुमसुम सी हो गई थी। वह इस सोच को स्वीकार नहीं कर पा रही थी कि उसके पापा अब नहीं रहे। अजीत के जाने के बाद उनकी भी दुनिया उजड़ गई थी, पर वह अपने बच्चों को टूटते हुए नहीं देखना चाहती थी, इसलिए अपने दुख को सीने में दफनाकर हिम्मत से हिम्मत लेते हुए उन्होंने अपने बिजनेस को सीखना शुरू किया। बहुत दुख उठाए पर बच्चों को बच्चों को खुश रखा, बच्चे की हर ख्वाहिश पूरी की और उन्हें कभी अपने पापा की कमी महसूस नहीं होने दी। अब लगता है कि शायद हर जिद पूरी होने की वजह से रवीना थोड़ी जिद्दी हो गई है। पढ़ाई पूरी करने के बाद दोनों बेटियों की अच्छे घर में शादी हो गई। दोनों अपने परिवार में अपने बच्चों के साथ खुश है। बेटा नितिन ने पढ़ाई करने के बाद बिजनेस को संभालना शुरू कर दिया है, तो अब वह थोड़ा निश्चिंत हो गई। अब बस एक अच्छी लड़की मिल जाए तो नितिन का भी घर बस जाए। उन्होंने एक बार फिर रवीना को फ़ोन लगाया तो उनके दामाद साहिल ने फ़ोन उठाया। आपको तो पता है मम्मा, आपकी बेटी कितनी जिद्दी है। अभी उसका मूड ख़राब है, बाद में आपकी बात करवा दूंगा। आप कबीर से बात कर लो। कबीर की प्यारी प्यारी बातों ने उसका मन खुश हो गया। नितिन बहुत दिनों से एक नया शोरूम खोलना चाहता था। आखिर उसकी मेहनत रंग लाई। कल उनके नए शोरूम का उद्घाटन होने वाला है। एक छोटी सी पूजा भी रखवाई है। कुछ करीबी रिश्तेदार आ रहे हैं। सबीना शाम को अपने बच्चों के साथ आने वाली है। रवीना ने आने से मना कर दिया कि बच्चों के टेस्ट चल रहे हैं, वह नहीं आ पाएगी। नितिन उनके पास आकर बोला, मम्मा आप जीजी को फ़ोन लगाकर बोलो, थोड़ी देर के लिए आ जाएंगे। संडे को तो बच्चे की भी छुट्टी होती है। नितिन को तो उन्होंने बात बनाकर समझा दिया कि आजकल छोटे छोटे बच्चों पर भी पढ़ाई का बर्डन दबा बहुत ज़्यादा होता है। हो सकता है सोमवार को कोई ज़रूरी टेस्ट हो, पर वह जानती थी कि उनकी जिद्दी बेटी उस दिन बर्थडे पर न जाने के कारण बहाने बना रही है, बदला ले रही है। लेकिन दुख भी हो रहा था कि भाई के लिए इतना बड़ा दिन और बहन उस पर मौजूद ना हो। सभी उद्घाटन के लिए तैयार हो गए। तभी रवीना और साहिल अपने दोनों बच्चों के साथ आ गए। रवीना उनके गले लगकर बोली, सॉरी मम्मा, मुझे माफ़ कर देना, मैंने आपका बहुत दिल दुखाया है। थोड़ा रुककर वह बोली, कल सुबह कायना बोलकर गई थी कि मुझे लंच में पूरी छोले खाने हैं। मैं बनाने जा रही थी कि गरम तेल गिरने से मेरा हाथ जल गया, बहुत दर्द हो रहा था, मैं कुछ भी नहीं बना पाई। तब तक ये दोनों स्कूल से आ गए। मैंने जल्दी में इनके लिए वेज पुलाव बना दिया। मैं सोच रही थी कि कायना नाराज़ हो जाएगी, उनकी पसंद का खाना क्यों नहीं बना। मेरे कहने पर सॉरी बेटा, आज आपकी पसंद के पूरी छोले नहीं बना पाई, कल बना दूंगी। आज आप दोनों बहन भाई पुलाव खा लो। कायना मेरे हाथ पर क्रीम लगाते हुए बोली, मम्मा आप रोज़ हमारी पसंद का खाना बनाती हो, आज नहीं बना पाई क्योंकि आपके हाथ में दर्द हो रहा है। मुझे पता है आप हम दोनों को कितना प्यार करती है, जैसे नानी माँ आपको करती है। तब मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ कि दस साल की छोटी बच्ची यह बात समझ सकती है और मैं इतनी बड़ी होकर यह बात नहीं समझ सकी कि आप हमें कितना प्यार करती हैं। और अगर आप नहीं आ पाई तो ज़रूरी आपकी कोई मजबूरी रही होगी। आपने हमारे लिए इतना कुछ किया कि हमने हमें आपकी आदत सी पड़ गई है। हमने कभी यह नहीं सोचा कि आपकी भी अपनी ज़िंदगी है जिसके मुताबिक जीने का आपको भी हक है। अब बस करो, क्या मुझे रुलाकर ही मानोगी? जल्दी से गाड़ी में बैठो, उद्घाटन का टाइम हो रहा है। हम क्या मेहमानों के बाद पहुंचेंगे? वीना जी ने अपने दोनों बेटी सबीना और रवीना को गले लगाते हुए कहा।
दोस्तों, आपको मेरी आज की कहानी कैसी लगी अपनी राय ज़रूर देना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।